प्रदेश के सरकारी स्कूलों में कक्षा एक से आठवीं तक के करीब सड़सठ लाख बच्चों के लिए संचालित बाल गोपाल योजना में बदलाव की तैयारी की जा रही है। सरकार योजना के तहत बच्चों को वितरित किए जाने वाले दूध का दूसरा विकल्प तलाश रही है। इसके लिए शिक्षा अधिकारियों को निर्देश जारी किए गए हैं। वर्तमान में स्कूल में दूध वितरण योजना संचालित है, लेकिन योजना के तहत कई तरह की खामियां सामने आ रही हैं। वर्तमान में स्कूलों में दूध पाउडर की सप्लाई की जाती है। इसके बाद स्कूलों में ही बच्चों को दूध तैयार कर वितरित किया जाता है, लेकिन प्रदेश में कई स्कूलों में दूध पाउडर की सप्लाई नियमित नहीं हो रही है, तो कई स्कूलों में बच्चे पाउडर दूध पसंद नहीं कर रहे हैं। शिक्षा मंत्री मदन दिलावर ने कहा कि स्कूलों में संचालित दूध योजना में कई खामियां सामने आ रही हैं। मैंने शिक्षा विभाग के अधिकारियों को योजना के तहत वितरित किए जाने वाले दूध का विकल्प तलाशने के निर्देश दिए हैं। बच्चों को इससे बेहतर और क्या दिया जा सकता है, इस पर विचार किया जा रहा है। कांग्रेस सरकार ने नवंबर 2022 में मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना की शुरुआत की थी। योजना के तहत सप्ताह में दो दिन मंगलवार और शुक्रवार दूध वितरण किया जाता है। इसके बाद वर्ष 2023 में सरकार ने बजट में स्कूलों में नियमित दूध वितरण करने की घोषणा कर दी। इसके बाद से ही आठवीं तक के बच्चों को नियमित दूध वितरण किया जाता है।